अब इन सब फ्लावर्स के एग्जांपल्स को याद करने का एक बहुत अच्छा सा ट्रिक है और वो ट्रिक क्या है, आपने कुछ चीज़ें याद रखनी है, यानी कि कुछ सेंटेंस, कुछ वर्ड्स याद रखने हैं, उनसे बहुत ईजी से आपको क्या हो जाएगा, इनके एग्जांपल्स याद हो जाएंगे। सबसे पहले देखते हैं, आपने एक सेंटेंस याद रखना है, हाई ब्लड सर्कुलेशन म्यूट। अब जो हाई है उसका जो एच है वो रिप्रेजेंट करता है Hypogynous को, जो ब्लड है उसका बी रिप्रेजेंट कर रहा है ब्रिंजल को, सर्कुलेशन का सी चाइना रोज़ को, और जो म्यूट है म्यूट का रिप्रेजेंट कर रहा है मस्टर्ड प्लांट को। तो आपने इस सेंटेंस से हाई ब्लड सर्कुलेशन म्यूट से आपने इसके Hypogynous के जो फ्लावर्स हैं उसकी जो एग्जांपल्स है उसको याद कर लेना है।
अब आपने Epigynous की एग्जांपल्स को याद रखने के लिए एक वर्ड याद रखना है, cages, C A G E S, cages. Cages का मतलब क्या होता है? पिंजरा। अब पिंजरा क्या होता है? पिंजरे में कोई भी चीज़, किसी भी एनिमल को या किसी भी चीज़ को कैद किया जाता है, यानी कि उसको बंद किया जाता है। अब अगर हम लोग Epigynous का केस देखें तो Epigynous में क्या होता है, जो थैलेमस होता है, थैलेमस ने अपने अंदर ओवरी को कवर किया होता है, उसको कैद किया होता है। तो आपने केज से, केज मतलब पिंजरा, पिंजरा कोई भी चीज़ को अपने अंदर बंद करता है, और Epigynous में भी थैलेमस ने ओवरी को अपने अंदर इनक्लोज किया होता है, अपने अंदर बंद किया होता है। तो आपने इससे याद रखना है, इसकी एग्जाम्पल जो है वो केज से निकलती हैं। जैसे कि केज का जो सी है वो रिप्रेजेंट करता है क्यूकम्बर को, ए रिप्रेजेंट करता है एप्पल को, जी से गावा, ई से Epigynous और एस से सनफ्लावर। केज से आपने याद रखना है किसको, Epigynous को। और Epigynous में क्या होता है कि थैलेमस ने उसको ओवरी को अपने अंदर बंद किया होता है। Perigynous को याद रखने के लिए आपने एक सेंटेंस को याद रखना है, पिज़्ज़ा प्लेट पर रखो। पिज़्ज़ा के पी ई से Perigynous, प्लेट के पी एल से प्लम्प, पर पी ई से, पर के पी ई से पीच और रखो के आर से रोज़।